दोस्तों, स्वागत है आप सबका इस चैनल पर। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है कि हमारे इस चैनल पर आप सबके UP Police में पूछी जाने वाली भारतीय इतिहास की फुल तैयारी करवाई जा रही है। दोस्तों अगर आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में आए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि हम आपके लिए जो भी क्वेश्चंस लेकर आए हैं वो आपके UP Police में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। तो आप अगर इन क्वेश्चंस को मिस करते हैं तो आपके नंबर कटने वाले हैं। तो आप एक भी क्वेश्चन या फिर एक भी वीडियो को हमारे मिस मत कीजिए, प्रत्येक वीडियो को पूरा देखिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज हम वैदिक संस्कृति के नेक्स्ट पार्ट को आगे लेकर चलेंगे। इससे पहले हमने इसका सेकेंड पार्ट करवा दिया है, ये इसका थर्ड पार्ट है वैदिक संस्कृति। इसका टाइम पीरियड है दोस्तों 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। इससे पहले हमने आपको इस, इसके पहले के वीडियोस में सात क्वेश्चन करवा दिए हैं। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो सबसे पहले हमारे चैनल पर विजिट कीजिए और उन वीडियोस को देखिए, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का आपका फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंश मंडल ऑब्लिक गोत्र मंडल कहा जाता है? ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंश मंडल ऑब्लिक गोत्र मंडल कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन दूसरे मंडल से सातवें मंडल तक, सेकंड ऑप्शन पहले मंडल से छठे मंडल तक, थर्ड ऑप्शन तीसरे मंडल से आठवें मंडल तक, फोर्थ ऑप्शन चौथे मंडल से नौवें मंडल तक। हमसे पूछा जा रहा है दोस्तों कि ऋग्वेद में किन छह मंडलों को क्या कहते हैं, वंश मंडल या फिर गोत्र मंडल के नाम से जाना जाता है। तो ऋग्वेद में किन छह मंडलों को वंश मंडल या गोत्र मंडल कहा जाता है दोस्तों? दूसरे मंडल से सातवें मंडल तक को हम वंश मंडल या फिर गोत्र मंडल कहते हैं। आपका यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? फर्स्ट ऑप्शन आपका है Rigveda, second option Yajurveda, third option Samaveda and fourth option Atharvaveda. हमसे पूछा जा रहा है ऐसा कौन सा वेद है जिसमें जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? तो ऐसा कौन सा वेद है दोस्तों, इस जादुई माया और वशीकरण का वर्णन अथर्ववेद में किया गया है। किसमें किया गया है? अथर्ववेद में किया गया है। आपका यहाँ पे डी वाला ऑप्शन एकदम परफेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आर्य शब्द इंगित करता है, आर्य शब्द इंगित करता है नृजातीय समूह को, सेकेंड यायावरी जन को, थर्ड भाषा समूह को एंड फोर्थ श्रेष्ठ वंश को। हमसे पूछ रहा है कि आर्य भारत वो आर्य शब्द क्या इंगित करता है? तो आर्य शब्द नृजातीय समूह को इंगित करता है। आपका यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन एकदम परफेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ऋग्वेद में कुल कितने मंडल है? ऋग्वेद में कुल कितने मंडल है? फर्स्ट ऑप्शन सात, सेकंड ऑप्शन आठ, थर्ड ऑप्शन नौ एंड फोर्थ ऑप्शन दस। हमसे पूछा जा रहा है कि ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं, तो ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं दोस्तों? ऋग्वेद में दस मंडल हैं। कितने मंडल हैं ऋग्वेद में? दस मंडल और एक हजार अट्ठाईस सूक्ति है। कितना है? दस मंडल और एक हजार अट्ठाईस सूक्ति है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, आर्य भारत में संभवतः आए, आर्य भारत में संभवतः आए। फर्स्ट ऑप्शन यूरोप से, सेकंड ऑप्शन मध्य एशिया थे, थर्ड ऑप्शन पूर्व एशिया से एंड फोर्थ ऑप्शन अन्य क्षेत्रों से। हमसे पूछा जा रहा है कि जब आर्य भारत में आए तो वो कहाँ से आए थे? फर्स्ट ऑप्शन आपका यूरोप से, सेकंड ऑप्शन मध्य एशिया से, थर्ड ऑप्शन पूर्वी एशिया से एंड फोर्थ ऑप्शन अन्य क्षेत्रों से। तो आर्य कहाँ से आए थे दोस्तों? मध्य एशिया से आए थे। आपका यहाँ पे बी वाला ऑप्शन एकदम परफेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, कौन सा वेद अंशतः गद्य रूप में भी रचित है? कौन सा वेद अंशतः गद्य रूप में भी रचित है? First option Rigveda, second option Yajurveda, third option Samaveda and fourth option Atharvaveda. हमसे पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा वेद है जो अंशतः गद्य रूप में भी रचित है, तो ऐसा कौन सा वेद है दोस्तों? यजुर्वेद है। देखिए जो भी रचना क्या कहते हैं गद्य और पद्य दोनों में लिखी जाती है उसे हम बोलते हैं चंपू शैली। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ऐसा कौन सा वेद है जो चंपू शैली में रचित है, तो कौन सा हो जाएगा आपका आंसर? यजुर्वेद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट है सभा और समिति प्रजाति की दो, सॉरी सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां थी का उल्लेख उल्लेख किस वेद में मिलता है? सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां थी का उल्लेख किस वेद में मिलता है? First option Rigveda, second option Yajurveda, third option Samaveda and fourth option Atharvaveda. हमसे पूछा जा रहा है कि सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां थी का उल्लेख किस वेद में मिलता है, तो इसका उल्लेख किस वेद में मिलता है दोस्तों? अथर्ववेद में मिलता है। आपका डी वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? फर्स्ट ऑप्शन आपका है दोस्तों सभा, सेकंड ऑप्शन समिति, third option Vidath and fourth option परिषद। हमसे पूछा जा रहा है कि ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी, तो ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी दोस्तों? विदथ थी। आपका सी वाला ऑप्शन यहाँ पे एकदम सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन में मिस्टेक हो गया। आपका क्वेश्चन है कि ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन कौन सा है? आपका क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, ब्राह्मण ग्रंथों में, मैं लिख देती हूँ, ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन, सर्वाधिक प्राचीन ग्रंथ कौन सा है? देखिए हमसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन ग्रंथ है। First option Aitareya Brahmana, second option Shatapatha Brahmana, third option Gopatha Brahmana and fourth option Panchvishva Brahmana. हमसे पूछा जा रहा है कि सर्वाधिक प्राचीन ब्राह्मण कौन सा है, तो सर्वाधिक प्राचीन ब्राह्मण कौन सा है दोस्तों? शतपथ ब्राह्मण है। आपका यहाँ पे बी वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, गोत्र व्यवस्था प्रचलन में कब आई? गोत्र व्यवस्था प्रचलन में कब आई? फर्स्ट ऑप्शन ऋग्वैदिक काल में, सेकंड ऑप्शन उत्तर वैदिक काल में, थर्ड ऑप्शन महाकाव्य काल में एंड फोर्थ ऑप्शन सूत्र काल में। हमसे पूछा जा रहा है जो गोत्र व्यवस्था है वो प्रचलन में कब आई, तो गोत्र व्यवस्था प्रचलन में कब आई दोस्तों? उत्तर वैदिक काल में आई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, अनुलोम विवाह का अर्थ है, अनुलोम विवाह का अर्थ है उच्च वर्ण पुरुष का निम्न वर्ण नारी के साथ विवाह। सेकंड है निम्न वर्ण, निम्न वर्ण पुरुष का उच्च वर्ण नारी के साथ विवाह। थर्ड ऑप्शन है उच्च वर्ण पुरुष का उच्च वर्ण नारी के साथ विवाह। फोर्थ ऑप्शन निम्न वर्ण पुरुष का निम्न वर्ण नारी के साथ विवाह। हमसे पूछा जा रहा है कि अनुलोम विवाह का अर्थ क्या है, तो अनुलोम विवाह का क्या अर्थ है दोस्तों? अनुलोम विवाह का अर्थ है उच्च वर्ण पुरुष का निम्न वर्ण नारी के साथ विवाह, मतलब पुरुष जो है वो उच्च वर्ण का हो और जो नारी हो वो निम्न वर्ण की हो, तो ऐसे विवाह को क्या बोलते हैं हम? अनुलोम विवाह बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रतिलोम विवाह तब माना जाता था, प्रतिलोम विवाह तब माना जाता था जब उच्च वर्ण का पुरुष निम्न वर्ण की नारी के साथ विवाह कर लेता था, जब उच्च वर्ण की नारी जब उच्च वर्ण की नारी निम्न वर्ण के पुरुष के साथ विवाह कर लेती थी। थर्ड ऑप्शन जब उच्च वर्ण का पुरुष उच्च वर्ण की नारी के साथ विवाह कर लेता था। फोर्थ जब निम्न वर्ण का पुरुष निम्न वर्ण की नारी के साथ विवाह कर लेता था। प्रतिलोम विवाह हमसे पूछा जा रहा है तो प्रतिलोम विवाह हो जाएगा जब उच्च वर्ण की नारी निम्न वर्ण के पुरुष से विवाह कर लेती थी तो उसे प्रतिलोम विवाह कहते हैं, और जब उच्च वर्ण का पुरुष निम्न वर्ण की नारी के साथ विवाह करता है तो उसे अनुलोम विवाह कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वैदिक युग में यव कहा जाता था, वैदिक युग में यव कहा जाता था। फर्स्ट ऑप्शन गेहूं, सेकेंड ऑप्शन जौ, थर्ड ऑप्शन चावल एंड फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। वैदिक युग में यव कहा जाता है तो किसको कहा जाता था? जौ को कहा जाता था। आपका यहाँ पे बी वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, ब्रीही शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? ब्रीही शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? फर्स्ट ऑप्शन चावल, सेकेंड ऑप्शन गेहूं, थर्ड ऑप्शन जौ एंड फोर्थ ऑप्शन कपास। तो हमसे पूछा जा रहा है व्रीहि शब्द किसके लिए प्रयुक्त है, तो किसके लिए प्रयुक्त हुआ है दोस्तों? चावल के लिए प्रयुक्त हुआ है। आपका यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अथर्व का अर्थ है, अथर्व का अर्थ है फर्स्ट ऑप्शन पवित्र जादू, सेकंड ऑप्शन यज्ञ, थर्ड ऑप्शन स्तुति एंड फोर्थ ऑप्शन दर्शन। हमसे पूछा जा रहा है कि अथर्व का अर्थ है, तो अथर्व का अर्थ है पवित्र जादू। आपका यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है सुमेलित कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? सुमेलित कीजिए। एक तरफ शिक्षा है और एक तरफ उसका शास्त्र है। तो देखिए शिक्षा क्या क्या, शिक्षा का शास्त्र है आपका, शिक्षा के आगे क्या दिया गया है? ध्वनि शास्त्र, कल्प सूत्र के आगे कर्मकांड, निरुक्त के आगे शब्द व्युत्पत्ति शास्त्र या फिर भाषा शास्त्र, छंद के आगे छंद शास्त्र। तो क्या ये सही है? तो अगर नहीं सही है तो आप इसको मिलाइए, और अगर सही है तो फिर बताइए कैसे सही है। देखिए शिक्षा का शास्त्र क्या हो जाएगा आपका? ध्वनि शास्त्र हो जाएगा। कल्प सूत्र का कर्म कांड, निरुक्त का आपका शब्द व्युत्पत्ति शास्त्र और छंद का हो जाएगा छंद शास्त्र। यानी ये जो आपको क्रम दिया गया है वो एकदम परफेक्ट है। एक का ए, ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार। तो देखिए आप ऑप्शन देखिए, आपको किस ऑप्शन में एक का एक, ए का एक, देखिए ए का एक आपको ए में भी दिख रहा है और बी में दिख रहा है, बाकी दोनों में नहीं दिख रहा है। तो ये दोनों तो आपके ऐसे ही कट गए और बी का दो भी दोनों में है, और देखिए सी का तीन है, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, सी का क्या हो गया चार, जिसकी वजह से आपका ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। सही कौन सा हो गया? फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका एकदम परफेक्ट हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार, प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार। First option Gautam, second option Kapil, third option Patanjali and fourth option Panini. हमसे पूछा जा रहा है जो प्राचीन व्याकरण अष्टाध्यायी है उसके रचनाकार कौन है? तो अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है दोस्तों? पाणिनि है। आपका डी वाला ऑप्शन यहाँ पे एकदम परफेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? निम्न में से कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? First option Manu Smriti, second option Yajnavalkya की स्मृति, third option Narad Smriti and fourth option Yajnavalkya की स्मृति। हमसे पूछा जा रहा है ऐसी कौन सी स्मृति है जो क्या है, क्या कहते हैं, प्राचीनतम है? तो आपके यहाँ पे परफेक्ट ऑप्शन हो जाएगा मनुस्मृति। क्या हो जाएगा दोस्तों? मनुस्मृति हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ऑप्शन को दो दो बार रिपीट कर दिया गया है, कोई बात नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? First option Ramayan, second option Mahabharat, third option Gita and fourth option Bhagavat Purana. हमसे पूछा जा रहा है कि आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? तो दोस्तों आदि काव्य की संज्ञा रामायण को दी जाती है। आपका यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्राचीनतम पुराण है। प्राचीनतम पुराण है। First option Matsya Purana, second option Bhagavat Purana, third option Vishnu Purana and fourth option Vayu Purana. हमसे पूछा जा रहा है कि प्राचीनतम पुराण कौन सा है, तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पे आपका फर्स्ट वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा, मत्स्य पुराण आपका प्राचीनतम पुराण है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना जाता है? ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना जाता है? First option Sindhu, second option Saraswati, third option Parushni and fourth option Shatudri. हमसे पूछा जा रहा है कि ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना जाता है दोस्तों, तो ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी सरस्वती को माना जाता है। आपका यहाँ पे बी वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, वैदिक समाज की आधारभूत इकाई थी। वैदिक समाज की आधारभूत इकाई थी। फर्स्ट ऑप्शन कुल ऑब्लिक कुटुंब, सेकंड ऑप्शन ग्राम्य, थर्ड ऑप्शन विष एंड फोर्थ ऑप्शन जन। हमसे पूछा जा रहा है कि वैदिक समाज की आधारभूत इकाई क्या थी, तो वैदिक समाज की आधारभूत इकाई क्या थी दोस्तों? कुल ऑब्लिक कुटुंब थी। आपका यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति में 250 सूक्तों की रचना की गई है। ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति में 250 सूक्तों की रचना की गई है। First option Indra, second option Agni, third option Varun and fourth option Surya. हमसे पूछा जा रहा है कि ऐसे कौन से देवता हैं जिनकी स्तुति में 250 सूक्तों की रचना की गई है, तो आपका परफेक्ट ऑप्शन यहाँ पे कौन सा हो जाएगा दोस्तों? फर्स्ट वाला हो जाएगा। इंद्र ऐसे देवता हैं जिनकी स्तुति में 250 सूक्तों की रचना की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, किस वेद में सभा को नारिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुल्लंघनीय कहा गया है? किस वेद में सभा को नारिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुल्लंघनीय कहा गया है? First option Rigveda, second option Yajurveda, third option Samaveda and fourth option अथर्ववेद। तो आपका परफेक्ट ऑप्शन यहाँ पे कौन सा हो जाएगा दोस्तों? डी वाला हो जाएगा। अथर्ववेद में कहा गया है सभा को नारिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुल्लंघनीय कहा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस रचना में नारी को सुरा और पांसा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? किस रचना में नारी को सुरा और पासा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? First option Maitrayani Samhita, second option Jabala Upanishad, third option Shatapatha Brahmana and fourth option Chandogya Upanishad. हमसे पूछा जा रहा है दोस्तों कि किस रचना में नारी को सुरा यानी शराब और पांसा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में सम्मिलित किया गया है? तो किसमें सम्मिलित किया गया है दोस्तों? मैत्रेयी संहिता में सम्मिलित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? First option Prajapati, second option Indra, third option Vishnu and fourth option Rudra. हमसे पूछा जा रहा है कि ऐसी कौन से देवता थे जिनको उत्तर वैदिक में सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? तो किनको प्राप्त था दोस्तों? प्रजापति को प्राप्त था। आपका यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा दोस्तों? फर्स्ट वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सुमेलित करें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सुमेलित करें। देखिए एक तरफ है, एक तरफ है यज्ञ और एक तरफ उनसे संबंधित मतलब कब किया जाता था। एक तरफ क्या है यज्ञ और एक तरफ उन, वो यज्ञ कब और किस समय होता था। तो देखिए क्या कहते हैं आपका फर्स्ट है राजसूय यज्ञ कब होता था, राजा के सिंहासन रोहण से संबंधित यज्ञ। देखिए ये इसके सामने दिया गया है, जरूरी नहीं है कि ये सही हो। बाकी अश्वमेध यज्ञ ये है राजनैतिक शक्ति बढ़ाने हेतु किया जाने वाला यज्ञ। थर्ड है वाजपेयी यज्ञ, शौर्य प्रदर्शन व प्रजा के मनोरंजनार्थ में किया जाने वाला यज्ञ। अग्नि अष्टोम यज्ञ, देवताओं को प्रसन्न करने हेतु अग्नि को पशु बलि दिया जाने वाला एवं सोमरस का पान किया जाने वाला यज्ञ। तो आपसे पूछा जा रहा है कि सुमेलित कीजिए। देखिए ये जो क्रम दिया गया है जरूरी नहीं है कि ये आपका क्या हो, सुमेलित हो, और जरूरी नहीं है कि सुमेलित ना भी हो। अगर आपको इसके बारे में पता होगा तभी आप इसको सही कर पाएंगे। अगर आपको एक दो का पता होगा तब पर भी आप सही कर सकते हैं ऑप्शंस को देख करके, लेकिन अगर नहीं पता है तो इसको आप अच्छे से फोकस कीजिए दोस्तों, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन हमारी परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलते हैं। आजकल वन लाइनर क्वेश्चन कम कर दिए गए हैं, बट इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा बढ़ा दिए गए हैं। तो दोस्तों आप सबको बता दें कि ये जो सामने दिया गया है राजसूय यज्ञ कब होता है, राजा के सिंहासन रोहण से संबंधित यज्ञ, यही सही है। राजसूय यज्ञ कब होता है, राजा के सिंहासन रोहण से संबंधित यज्ञ है ये। अश्वमेध यज्ञ कब होता है, अश्वमेध यज्ञ होता है दोस्तों राजनैतिक शक्ति बढ़ाने हेतु किया जाने वाला यज्ञ। नेक्स्ट आपका है वाजपेयी यज्ञ, ये है शौर्य प्रदर्शन एवं राजा के मनो मनोरंजनार के लिए किया जाता है। और अग्नि अग्निष्टोम यज्ञ कब होता है दो, दोस्तों? अग्निष्टोम यज्ञ होता है देवताओं को प्रसन्न करने हेतु अग्नि को पशु बलि दिया जाने वाला एवं सोमरस का पान किया जाने वाला यज्ञ। तो देखिए ऑप्शन देख लीजिए, ए का एक कहाँ कहाँ पे है? ए का एक आपका ए में भी है और बी में भी है, और बी का दो भी दोनों में है, पर सी का तीन है और यहाँ पे क्या है चार, तो ये गलत हो गया और बाकी ये सब तो गलत ही है। तो आपका परफेक्ट ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट वाला हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन भी है दोस्तों, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए। देखिए सूची फर्स्ट में है आपका ऋग्वेद में उल्लिखित नाम और सूची सेकंड में है आधुनिक नाम। देखिए यहाँ पे आपको कुछ ऋग्वेद में उल्लिखित नाम दिए गए और पूछा जा रहा है कि आधुनिक समय में उनको हम किस नाम से जानते हैं। तो देखिए पारुष्णी नदी को किस नाम से जाना जाता है आधुनिक समय में, शतुद्री को किस नाम से जाना जाता है, अश्विनी को और विपाशा को। देखिए आप सबको बता दें कि पारुष्णी को वर्तमान में हम क्या बोलते हैं, रावी बोलते हैं। शतुद्री को क्या बोलते हैं, सतलज बोलते हैं। और अश्विनी को क्या बोलते हैं, चिनाब बोलते हैं। और विपाशा को व्यास बोला जाता है। यानी जो ये आपको दिया गया है ये एकदम परफेक्टली मैच है। देखिए जरूरी नहीं है कि ये आपकी परीक्षा में भी मैच करके आए, तो आप इस बात का ध्यान रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे तो दे दिया गया है, लेकिन ये जो रावी वहाँ पे है यहाँ पे आ सकता था, तो आप इस बात को बिल्कुल से ध्यान रखेंगे। पर देखिए आप अगर याद कर लेंगे तो आपको डायरेक्ट ऑप्शन ढूंढने की जरूरत हो जाएगी। देखिए पारुष्णु, पारुषी नदी का आधुनिक नाम क्या है, रावी। शतुद्री का सतलज, अस्कनी का चिनाब और विपाशा का क्या है दोस्तों, व्यास। तो आप ये याद करके चलेंगे तो ये चाहे जहां फिट हो आपको याद रहेगा, तो आप मैच करवा लेंगे। तो देखिए देखते हैं ए का ए एक कहाँ पे है, फर्स्ट में है और सेकंड में है, बाकी थर्ड एंड फोर्थ आपको वैसे ही गलत हो गए, और बी का दो भी दोनों में है, बट यहाँ पे सी के सी का चार हो गया सेकंड वाले में, तो ये आपका गलत हो गया। तो सही क्या आंसर हो गया दोस्तों, फर्स्ट वाला आपका एकदम परफेक्ट हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि संस्कारों की कुल संख्या कितनी है। संस्कारों की कुल संख्या कितनी है, फर्स्ट ऑप्शन चौदह, सेकेंड ऑप्शन पंद्रह, थर्ड ऑप्शन सोलह एंड फोर्थ ऑप्शन अठारह। हमसे पूछा जा रहा है कि संस्कारों की कुल संख्या कितनी है, तो संस्कारों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों, सोलह है। आपका थर्ड वाला ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। चलिए आज के लास्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। आज का लास्ट क्वेश्चन भी आपका है, सुमेलित कीजिए। क्या है दोस्तों, सुमेलित कीजिए। एक तरफ दिया गया विवाह और एक तरफ किस तरह का वो विवाह कैसे होता है। तो देखिए आपका है ब्रह्म विवाह। क्या है दोस्तों, ब्रह्म विवाह। ये कब होता है हमसे पूछा जा रहा है, दैव विवाह, आर्ष विवाह और प्रजापात विवाह। तो देखिए ब्रह्म विवाह कब होता है, समान वर्ण या जाति का विवाह। दैव विवाह पुरोहित का पारिश्रमिक लेने में मिली कन्या के साथ विवाह। आर्ष विवाह कन्या मूल्य के रूप में एक जोड़ी गाय व बैल चुकाकर किया गया विवाह। प्रजापात विवाह बिना दहेज का विवाह। तो आप सबको बता दें ये क्या है, मैच है। ये आपका पूरी एकदम अच्छी तरह से मैच किया गया है।
यानी ब्रह्म विवाह समान वर्ण या जाति के मध्य होता है। दैव विवाह पुरोहित का पारिश्रमिक में मिले कन्या के साथ विवाह। आर्ष विवाह कन्या के कन्या के मूल्य के रूप में एक जोड़ी गाय व बैल चुका कर किया गया विवाह और प्रजापत्य विवाह बिना दहेज का विवाह। तो आपका परफेक्ट ऑप्शन कौन सा होना चाहिए दोस्तों? ए का एक, बी का दो और सी का तीन, डी का चार। तो आप देख लीजिए कौन सा हो जाएगा परफेक्ट ऑप्शन, यहाँ पे फर्स्ट वाला हो जाएगा। आज आपका तीन सुमेलित कीजिए आया क्वेश्चंस में और तीनों का आंसर आपका ए वाला ही हुआ और तीनों ही आपके सुमेलित थे। बट आपकी परीक्षा में जरूरी नहीं है कि ऐसा हो, तो आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि परीक्षा में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला और हो भी सकता है, पर आप अगर याद किए रहेंगे तो आपको मैच करने में आसानी रहेगी। तो दोस्तों आज का यह वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। हम इसके नेक्स्ट पार्ट को आगे लेकर आएंगे, एक वीडियो और आएगा इसका, उसके बाद आपका वैदिक संस्कृति है जो वो समाप्त हो जाएगा। देन हम उसके आगे चलेंगे दोस्तों। हम जितना जल्दी हो सक रहा है दोस्तों आप सबके इतिहास को पूरी तरह से कंप्लीट करवाने का प्रयास कर रहे हैं। अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं दोस्तों तो प्लीज़ सबसे पहले जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में आए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि हम आपके लिए डेली जो नए नए वीडियोस ला रहे हैं उन सब के नोटिफिकेशन आप सबके पास टाइम टू टाइम और रेगुलरली बेसिस पे पहुंचते रहे। थैंक यू दोस्तों।